हलो वीवर्स मैं हूँ दॉक्टर आलोरिका वेलकम डू मैं चैनल सो फ्रेंट्स आज की टॉपिक है फंक्शन्स ओफ थायरोड ग्लैंड आज ये टॉपिक शुरू करने से पहले मैं एक इंपोर्टेंट बात बताना चाहती हूँ कि मैं ये जो थायरोड ग्लैंड का फंक्शन का जो आज मैं बोलूँगी उसके बाद मैं इसके बाद सीरियली मैं हाइपो थायरोडिजम और हाइपर थायरोडिजम इन दोनों टॉपिक पे भी दो-दो वीडियोज मनाओंगी तो अगर आप लोग ये सीरीज देखना चाहते ह है तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए तो आप लोगों को ये जो लेटेस्ट वीडियोज के अप्डेट्स हमेशा मिलते रहेंगे ये जो थायरोड ग्लैंड है हमारे बोडी में ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हॉर्मन सिक्रेटिंग ग्लैंड है ये हमारे यहां नेक में यहां पे एक बटरफ्लाइश शेप में ये यहां पे सिच्वेटेट है तो ये जो है ये तीन मेजर हमन्स सिक्रेट करता है एक है T3 एक है T4 और थायरोक्सिन आड ग्लैंड ये मेजर 3 हमन्स इन जो दो हैं T3 आण T4 ये दो hormones हमारे body के सभी functions को maintain करती हैं हमारी body की growth, metabolism, everything इन दोनो hormones से ही maintain होती है So, without these two hormones all the functions of the body will be disturbed and hampered So, अब body को कब कितना T3 and T4 चाहिए अपनी body के functions को properly maintain करने के लिए ये body को ही पता होती है तो body को control करती है brain and brain में जो pituitary gland है वहाँ से एक hormone secret होता है वो है TSH, thyroid stimulating hormone जो की thyroid gland को stimulate करता है to produce certain amount of T3 and T4 to regulate the body's normal function सिधी भात है जब body में thyroid hormones की जरूरत है then pituitary releases TSH and उसे बोलता है कि जाओ जाके TSH क्या करता है thyroid gland को बोलता है ओ भाई उठो अपना काम करो So, T3 and T4 ये दोनों mainly form होते हैं by the iodine ये iodine बोडी में ठीठ ठाप produce नहीं होती तो इसके वज़े से इसे बाहर से लेना पड़ता है by the foods we intake Now come to the functions of T3, T4 and calcitonin So, calcitonin का ही function में पहले बोलती हो Calcitonin का function ये ही है कि ये हमारी body में जो bones है यानि जो हड़ी है उसकी growth and metabolism में help करती है T3 and T4 इन दोनों का क्या functions है ये तो बहुत ही important है इन दोनों ही हमारी body को active रपने में मदद करती है हमें energetic रखती है हमें energy produce करके देती है और हमें कठिन पडिश्रम करने के लिए help करती है हमारी body की BMR, Bessel, Metabolic Rate इसको increase करती है and totally ये हमारी body की all over functions को बहुत ही ठीक रखने में मदद करती है So, इन hormones की अच्छे functions होने पर जो effects हमारे body में होते है good effects उसके बारे में अभी मैं details में आप दोगों को बताने बाली हूँ So, number one है बच्चों की दिमागी विकास और उनकी growth की improvement और number two है जैसे हम बहुत hard work कर पाते हैं किसलिए hard work कर पाते है? बजा energy और जो energy है वो इन दोनों hormones के help से ही produce हो पाती है क्यूंकि वो calorie burn होके energy produce करते हैं और calorie कहां से आती है? calorie आती है food से और जो food intake होता है वो proper digestion के बाद उसके बाद calorie का burning होता है तो यह जो total process है यह digestive system का process है तो वहाँ पे भी इसका काम है इस hormones के काम है तो in total it maintains your body's stability now body की जो temperature है हमारी शरीर की ताप मात्रा को भी संतुलित रखता है हमारी शरीर की जो normally जो गर्माहट है उसको यह maintain रखता है by the energy it produces and यहाँ पे जो nervous system जो है हमारी बोडी में उसको भी यह बहुत इंप्रूफ करता है और उसकी result है good memory power and concentration so in total यह T3 and T4 hormone हमारी बोडी की एक बहुत बड़ी पिलर है जो हमारी बोडी को ठीक रखने में in totally मदद करती है so friends यही थी मेरी आज की informative video about the functions of the thyroid gland so इसके बाद मैंने आपको पहले ही बताया है आएगी hypothyroidism and hyperthyroidism so please wait and of course share with your friends and please like the video if you liked it so stay healthy and fit